Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप Net wali Kurti की cutting कैसे करेंगे और उसकी लाइनिंग की cutting भी बताऊंगी और कैसी लाइनिंग लेना चाहिए वो भी बताऊंगी। तो ये देखिए, ये मैंने शाइनिंग वाली लाइनिंग ली है और ये मेरा Kurti का पीस है। तो इसके ऊपर मैं रखूँगी, तो इसमें गोल्डन कलर ज़्यादा हाईलाइट कर रही हूँ, तो इसलिए मैंने नीचे वाला गोल्डन लिया है। अगर आपको रेड रखना है तो आप रेड या मरून कलर ले सकते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले हम इसे डबल फोल्ड कर लेंगे हमारे मटेरियल को। तो गाइस, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको आज की वीडियो में बहुत ही आसान तरीके से आर्म होल की cutting के बारे में बताऊंगी। तो अगर आप और भी तरीके से करते हैं तो आप एक बार ऐसे भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा कि अगर आपको सिंपल नेक की cutting करनी है तो आपको थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज़ तो ज़रूर होती होगी। तो मैं आज की इस वीडियो में मैं आपकी वो डिफ़िकल्टीज़ दूर कर दूँगी। तो आप इस तरीके से भी सबसे आसान तरीके से आर्म होल की cutting कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने 4 फोल्ड कर लिया है अपने जो मटेरियल है, फैब्रिक है हमारा। तो इसे आयरन से ज़रूर कीजिएगा, इससे हमारा जो फैब्रिक होता है वो इधर उधर खिसकता नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, अच्छे से हो चुका है और जहाँ तक हमारी लेंथ है, हमने अपनी अपनी Kurti की रखनी है, वहाँ तक आप इसे प्रेस से सीधा कर लीजिए। तो ये देखिए, मैंने कर लिया है। तो ऊपर जो हमारा मटेरियल है वो ज़्यादातर ऊपर नीचे होता है, तो उसे सबसे पहले स्केल से जहाँ तक इक्वल आ जाए तो स्केल से स्ट्रेट मार्किंग कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने मार्किंग कर ली और इसके बाद हम अपनी लेंथ चेक करेंगे हमारी कितनी है। तो मेरी यहाँ पे 48 है। तो मैं यहाँ पे पहले लेंथ की कर लेती हूँ। अब इसके बाद हम शोल्डर के करेंगे। आपका जितना शोल्डर है आप उतना रखिए तीरा, और इसके बाद हाफ इंच नीचे करके फिर इसे थोड़ा सा तिरछा हमें करना है, इसलिए उसके बाद नीचे 6 इंच का मेजरमेंट करिए। और ये आप देखेंगे मैंने 6 किस हिसाब से करा। आपकी जितनी भी आर्म होती है ना, जैसे कि आपकी 7.5 8 है, तो आप उससे 1 या 1.5 इंच कम करके फिर उस हिसाब से रख लीजिए। ये देखिए, अब यहाँ पे 1 इंच करके हमने इसे शेप दे दी है, ये बैक के लिए है। तो इसके बाद हम फिटिंग की शेप दे देंगे। हमारी फिटिंग का चेस्ट का जितना आता है उससे 7 इंच नीचे आप कमर का मेजरमेंट किया कीजिए, वो सबसे परफेक्ट आपकी फिटिंग आएगी। तो आपको उसमें भी गोलाई देने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये देखिए, और इससे नीचे 7.5 अगर आप Long Kurti बना रहे हैं। तो अगर आपको स्लिट छोटी रखनी है तो आप उस हिसाब से देख सकते हैं कि आपको क्या चीज़ वेयर कर रहे हैं, आप प्लाजो पैंट कर रहे हैं या प्लाजो कर रहे हैं, तो इस हिसाब से आप कर लीजिए। तो ये देखिए, अब मैंने शेप दे दी और इससे 1-1 इंच एक्स्ट्रा करके हम cutting के लिए मार्किंग कर लेंगे। कमर से मैं 1.5 इंच लेती हूँ ताकि अगर कभी भी आगे जाके थोड़ा फिटिंग का प्रॉब्लम हो तो वो आसानी से ठीक हो जाए। तो अब देखिए जी, हम जहाँ तक हमारा नीचे का जा रहा है वहाँ पे लेंथ का करके साइड से भी स्ट्रेट मार्किंग कर लेंगे।
ये देखिए, ताकि स्लिट्स भी हमारी स्ट्रेट आए। वैसे तो हमारा मटेरियल हमने प्रेस से कर लिया था, पर फिर भी आपको अगर आपके लिए मैं यहाँ पे दोबारा से स्ट्रेट मार्किंग कर दूँगी। तो हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको वेस्ट मटेरियल है आपके पास और आप उससे कुछ क्रिएटिव बनाना चाहते हैं तो आप मेरे इससे पहले वाले वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, उसमें मैंने वेस्ट मटेरियल को यूज़ करने के बारे में बताया हुआ है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये देखिए, मैंने नीचे से स्ट्रेट करके, ये आप नीचे वाला पीस ज़रूर देख लीजिएगा ये कि एक बराबर आया है कि नहीं आया है। तो अब इसके बाद साइड्स में हम स्ट्रेट मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए, स्केल से ही कर लेंगे ताकि वो एकदम स्ट्रेट आए और आपकी कटिंग में कोई भी गड़बड़ी ना हो। तो अगर आप फ्रेंड्स किसी और तरीके से आर्म होल की कटिंग करते हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, पर एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ये हमने अभी यहाँ से थोड़ा सा स्ट्रेट कर लेंगे, ठीक है, आगे 3 इंच या 3.5 इंच का छोड़ के। तो ये अभी मैं गले का कोई डिज़ाइन नहीं बना रही हूँ, ये मैं आपको स्टिचिंग वाली वीडियो में बताऊंगी। अभी ये आप किसी भी तरह का गला बना रहे हैं तो उसके लिए आप नॉर्मल कटिंग कैसे करें इसके बारे में मैंने आपको बताया है। तो ये देखिए, हम सबसे पहले कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से हमने कटिंग कर ली। तो जैसे कि मुझे थोड़ी सी दिक्कत होती थी या किसी को भी होती होगी कि आप कैसे क्या करें कि आप आर्म होल की कटिंग बहुत ही आसान तरीके से कर सकें, तो आप ऐसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए, हमने कटिंग कर ली। तो इसके बाद हम कट्स लगा लेंगे ताकि हमारे दोनों तरफ बराबर आ जाए। तो आप भी कर लीजिए कीजिए। तो इसके बाद हम इन दोनों पीसेस को सेपरेट कर देंगे या नीचे से भी कटिंग करके साइड का। तो ये देखिए, और हाँ फ्रेंड्स, मैंने एक और Kurti का डिज़ाइन गले का, नेक का, वो भी बताया है और कम से कम पीस में शर्ट कटिंग के बारे में भी वीडियो बनाई हुई है, तो आप उसे जाकर ज़रूर देख लीजिए। तो ये देखिए, मैंने बैक का पीस अलग कर लिया है, ये देखिए। और इसके बाद हम फ्रंट की आर्म होल की कटिंग के बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो वो भी आप आसानी से कैसे कर सकते हैं कि आपके अगर मुड्ढे में ज़रा से भी कोई दिक्कत आती है, उभर जाता है मटेरियल, तो वो कैसे ठीक आपका हर बार आएगा। तो ये देखिए, हम पहले इसे बराबर रख लेंगे और इसके बाद हमने क्या करना है कि इसे प्रेस से दोबारा से सही कर लेंगे, ठीक है। तो आप प्रेस का, आयरन का यूज़ ज़रूर किया कीजिए, उससे परफेक्ट कटिंग होती है। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं जूम कर लेती हूँ। ये देखिए, जो हमने स्ट्रेट निशान लगाया था उससे हम 1 इंच अंदर की तरफ, 1 इंच अंदर की तरफ आप कर लीजिए, मार्किंग कर लेंगे। तो उसके बाद वहाँ पर मार्किंग करेंगे, ऐसे लाइन लगाएंगे। जो हमारी स्ट्रेट लाइन थी शोल्डर से नीचे तक की, उससे 1 इंच अंदर की तरफ आपको लगाना, फिर 1 इंच का रख के फिर आपको इसे गोलाई देनी है थोड़ी सी अंदर की तरफ करते करते, फिर इससे आपकी मुड्ढे की कटिंग एकदम सही आएगी।
बेसिकली ये होता है कि आपका जितना भी शोल्डर होता है ना, जो एक्चुअल शोल्डर होता है, उससे 1 इंच अंदर की तरफ आपको यहाँ से नीचे से गुलाई देनी होती है, फिर वो किसी भी तरह के गले की क्यों ना हो। पर हाँ फ्रेंड्स, अगर आप किसी और तरह के गले की, जैसे कि कॉलर वाला हो गया या कोई और हो गया, तो उसमें थोड़ा सा आपको शोल्डर से और थोड़ा अंदर की तरफ लेना चाहिए। बस ये चीज़ मेन होती है कि आपको अंदर की तरफ रखना है, बाहर की तरफ नहीं रखना है मुड्ढे की कटिंग में, वो फिर तभी परफेक्ट आती है। ज़्यादातर हम गलती ये करते हैं कि हम बराबर रख देते हैं। तो ये हम स्लीव्स की कटिंग कर रहे हैं, या उसके लिए मैंने 4 फोल्ड कर लिया है मटेरियल को और इसे मैं प्रेस से सीधा कर रही हूँ। और इसमें भी आपको एक चीज़ ध्यान देने वाली है, मैं आपको कटिंग में आगे बताऊँगी कि आपको कैसे करनी है। तो सबसे पहले हम स्ट्रेट मार्किंग ज़रूर कर लेंगे ताकि इक्वल सा मटेरियल हमारा फैब्रिक आ जाए, नीचे से ऊपर नीचे पीछे से है तो वो इक्वल हो जाए। तो इसके बाद हम 3.5 इंच नीचे मार्किंग करके फिर स्ट्रेट निशान लगाएंगे और जितनी हमारी एक्चुअल लेंथ है उससे 1 या 1.5 इंच कम करके फिर उसे रखेंगे। जैसे कि 7.5 या 8 है तो हम 7 पर रखेंगे। तो ये हमारी लेंथ के लिए, ये देखिए मैं 7 पर रख रही हूँ। तो इसके बाद जब हम गुलाई देंगे, धीरे धीरे ऐसे गुलाई देंगे तो फिर वो उतना ही आएगा, 7.5 या 8 तक। तो इसके बाद नीचे हम मोरी की कटिंग के लिए कर लेंगे। और इस फ्रेंड्स मैं स्लीव्स पे भी डिज़ाइन बनाऊंगी, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, जिसमें मैं आपको सिर्फ स्लीव्स के लिए कटिंग बताऊंगी। और ये देखिए हमने 1/2 इंच अंदर की तरफ भी मार्किंग कर ली है, जो हमें बाद में कटिंग करनी है। तो ये देखिए, ये मैं यहाँ से कटिंग कर लेती हूँ। तो हाँ फ्रेंड्स, हम जितना मुश्किल समझते हैं ना कि हमारी लाइनिंग वाली सूट की कटिंग होती है, उतनी मुश्किल होती नहीं है, वो बहुत आसान होती है। बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है कि आपको कितना मटेरियल लेना है और कितना नहीं लेना है। तो ये देखिए मैंने कटिंग कर ली है और अब यहाँ पे भी हम कट्स लगा लेंगे। तो इसके बाद हम दो पल्ले को एक ऐसे एक एक कर लेंगे, बराबर रख लेंगे। और इसके बाद जो हमने अंदर की तरफ मार्किंग की थी उसे भी कटिंग कर लेंगे। 1/2 इंच अंदर की तरफ की थी उसे मार्किंग कर लेंगे। और ये हमारा फ्रंट के पास साइड आता है, ये चीज़ हमारी फ्रंट की तरफ आती है जहाँ पे कटिंग होती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये हम अब जो हमारा नेट वाला मटेरियल है हम उसे पहले इक्वल रख लेंगे। तो हमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो हमारा जो हमने लाइनिंग के लिए फैब्रिक काटा है, कटिंग की है, उसे उसके ऊपर रख के हमने हर एक पल्ले की और स्लीव्स की कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए, ये बहुत ही आसान है। तो आपको ऐसे रख लेना है, क्योंकि नेट का फैब्रिक है तो आप बराबर बराबर रख लेंगे तो फिर उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ऐसे हमें स्लीव्स का भी कर लेना है। ये देखिए, ऐसे मैंने कटिंग कर ली। तो हमारी कटिंग।